हलो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम लोग head element और meta elements के बाई रहे रहे जानेगे the head the HTML head elements is a container for the following elements देखिए head element एक container होता है जिसके अंदर title, style, meta, link, script और base tag वेगरा इसमें लिखा जाता है title में हम लोग web page का title देते है, style में हम लोग CSS का styling करने के लिए देते हैं, और meta में जो ACO के लिए हम लोग देते हैं, और link में हम लोग कोई भी file को attached करना रहा तो उसके लिए script में javascript का tag हम लोग देते हैं, और base वाले element में हम आगे के video में बात करेंगे बैस का टेग लिएकर क्या किया जाता है कंद डासो ऐस्ह्टल मास्ट यालस टैस्ट वाता-पैस का हेडिंग होता है क्लिए इसे ओ friendly के लिए SEO में सजेस्ट करने के लिए मुझे डालते हैं एजम्पल देख लिए टाइटल होम टाइटल इसमें कहीं भी कुछ भी लिख सकते हैं के लिए मैं दखा देता हूं इसको मैं कोफी पाथ करता हूं ब्रॉजर मजाता हूं पेस्ट करता हूं अभी अगर आप देखिएगा तो यहां पर यह डॉक्मेंट लिखा हुआ है और यहां पर देखिए यहां पर टाइटल में डॉक्मेंट लिखा है अगर आप अपना नाम भी लिख दिजिएगा लिख यहां पर कुछ भी आप लिखिएगा टाइटल में जो भी आपका जिसीच से रिलेटर आपका वेबसाइट होगा उसको वहां पर लिखना है और यह आपको एडिंग में सो होगा देखिए सब्सक्राइब करते हैं कि किस करेक्टर सेट में लिख रहा है हम लोग जो भी प्रोग्रामिंग करते हैं वेब लापमेंट में यूट्य एफ एक करेक्टर सेट किसे ही करते हैं पेज डिस्क्रिप्शन पेज का डिस्क्रिप्शन देने के लिए कीबोर्ड आउथर का नाम देने के लिए अधो आउथर डॉक्मेंट जो है डॉक्मेंट का आउथर कौन है व्यूपोर्ट का सेटिं the metadata will not be display on the page but are used by browser how to display content content or reload page by search engine keywords and other web service अई देखिए metadata के प्योग हम लोग करते हैं यह metadata आपको दिखाई नहीं देता है user को पर वे search engine के optimization और web browser को बताने के लिए पर्योग करते हैं defining the character set हम लोग character set यूज करने के लिए कौन सा character set यूज करते हैं हैं तो लिखेंगे meta character set अब बड़ा में UTF और 8 लिखेंगे इसी character set में हम लोग programming करते हैं को web development में ठीक है define keyword for search engine उसके लिए यहां पर meta लिखेंगे name में keywords लिखेंगे keywords आपको कौन सा keywords अगर Google में search किया जाए या किसी browser में तो आपको suggest करें लिखेंगे अगर आपका shopping का website है आप यहां पर क्या लिखेंगे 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 यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर लिखेंगे किस लिए यहां पर यह स्टीमल सी से जावा स्क्रिप्ट का website है तो free web tutorials के लिए यहां पर लिखा है अगर आपको shopping website है तो आप लिख दीजिएगा for shopping website या cheap shopping site for shopping define the author of the page यहां पर आपको मेटा लिखना है नेम में author लिखना है content में author का नाम दे देना है यहां पर देखिए refresh document every 30 seconds यह देखिए अगर इसको आप लिखिएगा meta http required और equal to के देकर sign refresh लिखिएगा content में जितना यह 30 सेकंड है उतना देर में आपका automatic page refresh हो जागा मैं जांपल में देखाता हूं यह निच्छे वाला code है यह आपको यहां पर close होगा मेरे छुड़ी आ होगा यह आपको responsive के लिए आपको setting the viewport to make your website look good on all device device friendly के लिए इस टैप को यूज़ करते हैं मैं इसको copy कर लेता हूं अब देखिए इसको चिपकाना का देखिए आटोमेटिक मेटा केर से टूटी एट यहां पर दिया हुआ है और यह जो responsive के लिए यहां पर दिया हुआ है आप इसी के नीचे चिपका देजिए इसको ए ध्यान रखिएगा यह में एक देख के अंदर ही लिखाता है एक अंदर टाइक लिखाता और मेटा वाले भी यहां पर content में अगर लिखा है सेड़ाय 15 सेकेंड और मैं इसको पांच सेकंड लिखूं और सेफ करतूं सेफ करने के बाद रिफ्रेश करूंगा तो देखिए आपको सेकर बाद यहां पर आटमेटिक ही रिफ्रेश हो गां कि यह देखिए यहां पर रिफ्रेस हुआ अभी नहीं पता चल रहा है आप लोग को कि कितना वेट किया जाएगा यहां पर हम दो लिख देता हूं दो सेफ करता हूं सेफ करने का बाद अब देखिए अट्वाटिक यह रिफ्रेस होगा देखिए गारां से कोर से यह हो रहा है यहां पर देखिए अधियो हुआ यह देखिए जैंपल है पूरा उसका कोड है इसे आप देदेजिएगा देखिए आपको कोडिंग किया जाता है आप हेट के नीचे मेटा टेग सब्सक्राइब करें जाता है यहां प्लिखा है या यह टाइटल जो आप उपर भी इसको जो कट कर देजिएगा यहां पर भी लिख दीजिएगा तो कोई दिकत नहीं टाइटल और मेटा टेग हेड़ टेग के अंदर ही रहता है यह अपना ध्यान रखिएगा कोई देकत वीडियो अचाला अतरा लाइक कर सेर करें सब्सक्राइब करता सुराच इन